नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Algo Crab के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आपको दिखाएंगे अपना नया प्लेटफॉर्म जो कि है COPY TRADIG करने के लिए। आपने बहुत सारे लोगों से COPY TRADIG के बारे में सुना होगा, मैं आपको फिर से बताता हूँ। COPY TRADIG का मतलब है एक ट्रेड जो आपने किसी एक अकाउंट में लगाई है, सेम ट्रेड को विदाउट एनी टाइम डिले दूसरे अकाउंट्स में लगा देना। इसमें आप चाहें तो 4 से 5 अकाउंट को यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप 40-50 अकाउंट्स को यूज़ कर सकते हैं। तो जितने भी अकाउंट में आप ट्रेड लगाना चाहेंगे वो एक ही साथ लगेगा बिना किसी डिले के। यानी कि अगर आपने मान लीजिए कि कोई एक स्टॉक बाय किया है और वो ट्रेड आपको सारे के सारे अपने दोस्तों के पास लगानी है, चाहे फिर उनका अकाउंट zerodha में हो, चाहे उनका अकाउंट ANGEL ब्रोकिंग में हो, चाहे उनका अकाउंट AliceBlue में हो, आपका एक ऑर्डर लगने के बाद उनके सारे अकाउंट्स में ऑर्डर्स चले जाते हैं, सेम ऑर्डर्स। जैसे कि बहुत सारे लोग इस तरीके से होते हैं जो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करते हैं, या फिर बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो अपने फैमिली के अकाउंट्स को खुद से मैनेज करते हैं, एक एक करके सबके अकाउंट में ट्रेड डालते हैं। तो ऐसे प्रोसेस में क्या होता है कि हर बार हर एक क्लाइंट का अकाउंट लॉगिन करना और उसके बाद ट्रेड करना, उसके बाद जाकर देखना कि ट्रेड लगा नहीं लगा, और दूसरे अकाउंट्स में भी ट्रेडिंग करना, उस सबको करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड हो जाता है और उसकी वजह से आने वाली जो स्लिपेज होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो किसी अकाउंट में प्रॉफिट आपका कम होता है, किसी में ज़्यादा होता है, वो मैनिपुलेट होता है। तो इस सब से बचने के लिए आप COPY TRADIG का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि एल्गो ब्रिज जो सॉफ्टवेयर है वो सिर्फ COPY TRADIG करने के लिए नहीं है, इसके अलावा भी इसके बहुत सारे फंक्शंस हैं जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। तो चलिए दो-, दोस्तों बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम अच्छे-अच्छे वीडियोस आपके लिए लेके आते रहें और आपको हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। उसके लिए बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि बेल आइकन दबाने के बाद आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा हमारी नई वीडियो का। तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला काम जो दोस्तों मैं आपको करने वाला हूँ वो ये कि मैं आपको कुछ दिखाने वाला हूँ। अब मैं दिखाऊंगा क्या, मैं एक अकाउंट में ट्रेड लगाऊंगा जिस अकाउंट में मेरा जो ब्रोकर है वो यहाँ पर लिंक्ड है और वो है ANGEL ब्रोकिंग। मेरे पास और भी दो अकाउंट हैं जिनमें हम ट्रेड करेंगे और उसके अलावा मैं एक और नया अकाउंट ऐड करूंगा और उसके बाद उसमें भी हम लोग ट्रेड करके देखेंगे। तो सबसे पहले हमें कहाँ जाना है, मार्केट वॉच में जाना है। कोई भी आप सिंबल यहाँ से आते हैं सर्च कर सकते हैं अगर आपको सर्च करना है तो। जैसे मेरी मार्केट वॉच लिस्ट में काफ़ी सारे सिंबल्स हैं, अगर आप कोई सिंबल डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ पर आप डिलीट का बटन प्रेस कर सकते हो, उससे आपका सिंबल डिलीट हो जाएगा। बाय या सेल करना चाहते हो तो बाय सेल के बटन यहाँ पर दिए हैं। चार्ट खोलना चाहते हो तो चार्ट का बटन है, जिसे चार्ट खोलेंगे यहाँ पे इसका चार्ट ओपन हो जाएगा।
तो सबसे पहले हमें बाय करना है या सेल करना है, जैसे कि हमारा एक ट्रेड पड़ा हुआ है, अब हम यहाँ पर सेल का बटन प्रेस करेंगे, ठीक है। तो ये एक विंडो खुलेगी, इसमें हम एम आई एस किया, यहाँ पर हमने क्वांटिटी में वन डाला और हमने यहाँ पर सेल का ऑर्डर प्लेस कर दिया। तो हमें यहाँ पर एक नोटिफिकेशन दिखेगा, सेल ऑर्डर प्लेस हो गया। अब सेल ऑर्डर प्लेस हो गया, ये हम देख सकते हैं कहाँ पर, ये हम देखेंगे दूसरे क्लाइंट्स के अकाउंटों में। यहाँ पर आप देखिए ये एक अकाउंट है जो मैंने खोला हुआ है। अब इस अकाउंट में आप देख सकते हैं कि ब्रोकर कौन है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए यहाँ पर एक सेल का ऑर्डर दिख रहा है आपको, ये टाइम दिख रहा है चार बज के बयालीस मिनट तैंतीस सेकेंड, और यहाँ पर सॉरी जो टाइम है वो है दो बजकर बयालीस मिनट और तैंतीस सेकेंड। अब यहाँ पर आप देखेंगे zerodha का अकाउंट है, ये zerodha का अकाउंट यहाँ पे लिंक किया है और इस अकाउंट में ये ट्रेड गया है। यहाँ पर आप ऑर्डर बुक में देख सकते हैं, ये दिख गया आपको, रिजेक्ट हो गया बिकॉज ऑफ नॉन, नॉन इसमें फंड नहीं है अकाउंट में, ठीक है। इसके अलावा एक और अकाउंट में दिखाता हूँ आपको जिसमें हमने ट्रेड डाला है, वो ये रहा। एक और अकाउंट है, अगर आप इसकी भी ऑर्डर बुक में जाएंगे तो आपको देखेंगे यहाँ पर दो ऑर्डर लगे, एक बाय का एक सेल का। तो जो सेल का अभी हमने मारा है ऑर्डर वो है चौदह बज के बयालीस मिनट तैंतीस सेकंड, यानी कि एक भी सेकंड का डिले नहीं है इसमें। और ये भी इस अकाउंट में ट्रेड चला गया कम्प्लीटली। आप देख सकते हैं ये कंप्लीटेड दिखा रहा था। तो ये जो ट्रेड है ये तो गए हैं, आप ट्रेड बुक में भी देख सकते हैं, आपको ये ट्रेड बुक में भी दिख जाएगा। यहाँ पर ये दिख जाएगा कि किस तरीके से कॉपियर से ये ट्रेड गए हैं दोनों। उसके बाद आप अपनी पोजीशंस भी देख सकते हैं। पोजीशन में आपको दिख जाएगा कि आपको बाय से लेकर सेल तक बीस पैसे का नुकसान हुआ है, और अगर आपका ट्रेड यहाँ से पड़ा हुआ है तो यहाँ से भी आप स्क्वायर ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये जो अकाउंट अभी आप देख रहे हैं दोस्तों, ये है यूज़र का अकाउंट, ठीक है। यानी कि अगर आप आकर हमारे प्लेटफॉर्म पर रजिस्टर करते हैं तो आप इस तरीके से ये चीज़ें कर सकते हैं, आप एज ए यूज़र ये काम कर सकते हैं। और आप कॉपी जो ट्रेड होता है वो मास्टर के अकाउंट से होता है, ठीक है। मास्टर अकाउंट अलग है, यूज़र अकाउंट अलग है। तो दो अलग-अलग तरीके के अकाउंट्स होते हैं यहाँ पर। जैसे कि आप देख पाएंगे जब आप किसी यूज़र के अकाउंट में होते हैं तो आपको ऑथेंटिकेशन के सेक्शन में एक टैब मिलता है, यहाँ पर want to become a master. तो अगर आप बिकम अ मास्टर पे क्लिक करेंगे तो आपसे ये कुछ चार्ज मांगेगा, वो चार्ज है two thousand rupees. Two thousand rupees one time charge होता है मास्टर बनने के लिए। और जैसे ही आप मास्टर बन जाते हैं उसके बाद आप अनलिमिटेड अकाउंट्स क्रिएट कर सकते हैं, और वो कैसे क्रिएट करते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये जो मेरा अकाउंट है ये है एक मास्टर अकाउंट। अब मैं मास्टर अकाउंट से एक आपके लिए अकाउंट क्रिएट करता हूँ। जैसे ये मैं यहाँ पर गया, मैंने क्रिएट अ यूज़र पे क्लिक किया। अब यहाँ पर मैं अपने ही नाम से मान लीजिए एक अकाउंट क्रिएट कर लेता हूँ। मोबाइल नंबर में मैं कुछ भी डाल सकता हूँ, जो मेरा मन करे वो मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ। आपको ज़रूरी नहीं है, कई बार लोग होते हैं ना कि प्राइवेसी मेंटेन करना चाहते हैं, अपने क्लाइंट्स का डेटा नहीं देना चाहते, तो ज़रूरी नहीं है कि आपको ओरिजिनल मोबाइल नंबर डालना, आप कुछ भी डाल सकते हैं, बट वो यूनिक होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद मैं पासवर्ड में one two three four five six लिख के सबमिट कर रहा हूँ। अब यहाँ पर आप देखेंगे मेरा एक अकाउंट क्रिएट हो गया है। अब मुझे इस अकाउंट को लॉगिन करना है, तो मैं यहाँ पर इसको अकाउंट को लॉगिन करता हूँ।
अभी जो अकाउंट है ये मेरे को मिल गया है। अब यहाँ पर सबसे पहली चीज़ मैं क्या कर सकता हूँ, सबसे पहला मैं अपने अकाउंट का पासवर्ड चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। सेटिंग में जाके जो भी मुझे पासवर्ड आगे से किसी ने क्रिएट करके अकाउंट का दिया है वो पासवर्ड आप बदल सकते हो। जैसे मैंने one two three four five six दिया था, अब मैं इसको one two three four five six seven कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं one two three four five six seven कर देता हूँ। अभी दोनों पासवर्ड सेम है। अब मैं चेंज पासवर्ड करता हूँ, तो जैसे मैं चेंज पासवर्ड करूँगा अब मेरा पासवर्ड चेंज हो गया। अब मैं कुछ भी अपने मन मर्जी का पासवर्ड यहाँ पे रख सकता हूँ, वो पासवर्ड ही काम करेगा, ठीक है। तो ये ये था प्रोसेस कि किस तरीके से आप आके अपना, क्योंकि देखिए मास्टर के अकाउंट से TRADE COPY आपको करना है, अगर तो आप मास्टर को जानते हैं, अगर वो आपके जानकार हैं, अगर आप चाहते हैं कि भाई ट्रेड सही से होगा, आपको पता है तो ठीक, अदरवाइज़ आप यहाँ से पासवर्ड चेंज करके रख सकते हैं ताकि आपका जो मास्टर जिसने आपका अकाउंट क्रिएट करा है वो भी आपका अकाउंट लॉगिन नहीं कर पाएगा, आ, क्योंकि आपने पासवर्ड चेंज कर दिया, तो आप अब आप खुद ही इसको लॉगिन कर पाएंगे, सिक्योर हो गया अभी अकाउंट आपका, ठीक है। तो अब इसके बाद क्या करना होगा, ऑथेंटिकेशन में जाना होगा। यहाँ पर मैं ब्रोकर सेलेक्ट कर सकता हूँ, जैसे मेरा zerodha का अकाउंट है, मैं यहाँ पे zerodha सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। अभी टी ओ टी पी मांग रहा है, टी ओ टी पी आपको मोबाइल से मिलेगा। टी ओ टी पी के बारे में आप सब जानते ही होंगे किस तरीके से क्रिएट होता है, नहीं भी जानते तो हमारे पास उसके वीडियो हैं, आप हमारे चैनल पे जाके उसका वीडियो देख सकते हैं। और इसको मैंने किया सबमिट और उसके बाद मैंने किया यहाँ पर जनरेट टोकन, ठीक है। यहाँ पर टोकन पे वैलिडेट पे मैंने क्लिक किया तो भी मुझे टोकन इज़ वैलिड बचा रहा है। अब यहाँ पर आप देखेंगे मेरा जो ऑर्डर बुक है, यहाँ पर कुछ ऑर्डर्स गए हुए हैं, ये आपको दिख रहे होंगे। निफ्टी के कुछ ऑर्डर्स यहाँ पर गए हैं, निफ्टी दिसंबर के ऑर्डर्स जो कि यहाँ पर फेल हो गए, रिजेक्ट हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि आ, अब जो कॉपियर का जो ट्रेड आएगा, यहाँ पर देखिए ट्रेड बाय एल्गो ब्रिज लिखा हुआ है। अब जो कॉपियर से ट्रेड आता है उस पर ट्रेड बाय कॉपियर लिखा होता है, ठीक है। तो अब हम एक ट्रेड लगाएंगे, यहाँ पर ये मैंने अपना अकाउंट लिंक कर लिया है, तो ये मेरा मास्टर का अकाउंट है, ठीक है। अभी हम जो ट्रेड लगाएंगे वो किसी और सिंबल में लगाते हैं। अभी हम ट्रेड लगाते हैं एस बी I N में लगाते हैं, ठीक है। एस बी I N में हम गए, हमने यहाँ पे डाला फाइव स्टॉक्स और हमने एम आई एस किया और यहाँ पर प्लेस कर दिया ऑर्डर। तो जैसे ही प्लेस करेंगे यहाँ पर मैसेज आएगा ऑर्डर प्लेस का, और उसके बाद हम अपने सारे अकाउंट्स में देखेंगे। तो सबसे पहले हम अपने नए अकाउंट में देखते हैं जो हमने अभी लिंक किया है। ये हमारा नया अकाउंट है जो हमने अभी अभी लिंक किया। हम इसकी ऑर्डर बुक में गए, यहाँ पर आप देख सकते हो फाइव शेयर्स का बाय का ऑर्डर लग गया, ऑर्डर रिजेक्ट हो गया बिकॉज फंड नहीं था। ऐसा ही आप इसका टाइमिंग भी देख सकते हो, चौदह बज के अड़तालीस मिनट अड़तीस सेकंड पे ऑर्डर गया। इसके अलावा जो दूसरा अकाउंट है ये वाला, इसमें भी हम देख सकते हैं कि एस बी I N का ऑर्डर गया है चौदह बज के अड़तालीस मिनट और अड़तीस सेकंड पे, एक भी सेकंड का डिले नहीं है, ठीक है। उसके अलावा तीसरा अकाउंट भी हम देखते हैं यहाँ पे, ये तीसरा अकाउंट है हमारा जिसमें हमारा ट्रेड गया था, इसके भी हम ऑर्डर बुक में चेक करते हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं चौदह बज के अड़तालीस मिनट अड़तीस सेकंड पे ऑर्डर है बाय का।
तो ये था दोस्तों प्रोसेस कि किस तरीके से आप कॉपी कर सकते हैं ट्रेड्स को। और कॉपियर में आप जो है ज़रूरी नहीं है कि आप इस तरीके से मैनुअली बटन दबाकर ही ट्रेडिंग करेंगे। आप चाहें तो कोई स्ट्रैटेजी बना सकते हैं और उस स्ट्रैटेजी को अपने अकाउंट के साथ लिंक कर सकते हैं। अपने अकाउंट के साथ स्ट्रैटेजी को लिंक करने से आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली हो जाएगा। यहाँ पर क्या है कि अभी आप बटन दबा के ट्रेडिंग कर रहे हैं, आप चाहते हैं तो आप अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में भी ट्रेड करेंगे तो वो ट्रेड भी आप यहाँ पर कॉपी कर सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ऐसा है कि जब आप यहाँ पर आएंगे ना सेटिंग में, आपको यहाँ पर एक बटन दिखेगा जो है कॉपी ट्रेड बुक। अगर आप कॉपी ट्रेड बुक वाले को इनेबल कर देते हैं तो जो भी आपके डेटा ट्रेड बुक में आएगा वो सारा कॉपी होके आपके सारे के सारे अकाउंट्स में लग जाएगा। यानी कि आप चाहें तो अपने मोबाइल से भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। जो भी ऑर्डर आपका जाएगा और जो ऑर्डर पंच होगा, यानी कि जो आपका ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रेड होगा, वही का वही ऑर्डर भी आपके बाकी के लोगों के साथ जो है शेयर हो सकता है। अब मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ कि मास्टर के रोल्स और कॉपियर के रोल क्या क्या हैं। सबसे पहले मैं आपको क्लाइंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बताता हूँ, यानी कि यूज़र के पॉइंट ऑफ व्यू से बताता हूँ कि आप क्या क्या कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको आकर हमारे प्लेटफॉर्म पर अपना अकाउंट लॉगिन करके ऑथेंटिकेशन करना होगा। ऑथेंटिकेशन करने के बाद आप जो है हमारी मार्केट वॉच यहाँ पर जो दी है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मार्केट वॉच से ट्रेड कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं आपको अपने ब्रोकर के प्लेटफॉर्म पे जाना है, आप डायरेक्टली यहाँ से ट्रेड कर सकते हैं। उसके अलावा ऑर्डर बुक में आप अपने ऑर्डर्स देख सकते हैं, ट्रेड बुक में अपनी लगी हुई ट्रेड्स देख सकते हैं और पोजीशंस में अपनी लगी हुई पोजीशन भी देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कॉपियर के पॉइंट ऑफ व्यू यानी सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से जानें तो यहाँ पर आपको सेटिंग का बटन मिलता है। उस सेटिंग के बटन में अलग-अलग चीज़ें हैं जिनके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले जो सीधे हाथ पे आप देख रहे हैं वो है Bridge टूल। Bridge टूल में यानी कि आप MT4 से या ट्रेडिंग व्यू से या किसी भी सॉफ्टवेयर से अगर सिग्नल उठाना चाहते हैं तो भी आप उठा सकते हैं और आप इस प्लेटफॉर्म को एज ए सिंगल यूज़र भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कॉपियर नहीं करना चाहते, कॉपी नहीं करना चाहते ट्रेड, तो आप सिंगल यूज़र भी इस प्लेटफॉर्म को यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर ये बाय नाउ का बटन दिख रहा है, इसके इससे आपको सब्सक्रिप्शन बाय करना होगा MT4 या ट्रेडिंग व्यू ब्रिज के लिए, ठीक है। तो अब आपका ब्रिज का सब्सक्रिप्शन ऐड हो जाएगा, उसके बाद आप यहाँ से कॉपियर की को यूज़ कर सकते हैं और अलग-अलग चीज़ों को कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये जो Bridge टूल है इसमें क्या है कि ये प्रॉपरली बारे में है कि आपको अगर कोई इंडिकेटर यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं इसको यूज़। तो कैश को आप इनेबल रखेंगे तो सिर्फ कैश के सिंबल्स में ट्रेड होगा। अब कैश में जैसे मान लीजिए आपको एसीसी में करना है तो आप एसीसी यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, एसीसी इक्विटी आ गया, इसको आप ऐड कर लीजिए। अब ऐड कर लिया तो इसके कैश में ट्रेड होगा। अगर आप इसके फ्यूचर में ट्रेड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप फ्यूचर को एनेबल करेंगे और यहाँ पर सर्च भी आप एसीसी के बारे में ऐसे करेंगे, एसीसी नवंबर फ्यूचर या जो भी दिसंबर फ्यूचर होगा आप तो दिसंबर दिसंबर फ्यूचर, तो ये मैंने फ्यूचर लगा दिया। फ्यूचर लगाने के बाद यहाँ पे इसकी क्वांटिटी जितनी भी होती होगी 500 600 जो भी आपका इसका लॉट साइज़ है उस हिसाब से आपको इसको लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ पर लगाने से क्या, अब इन दोनों ही सिंबल में ट्रेड जाएगा। जो दो सिंबल आपने लगाए इनमें ट्रेड जाएगा, इसके अलावा किसी और सिंबल में ट्रेड नहीं जाएगा। आप, आप चाहें तो और सिंबल्स ऐड ऑन कर सकते हैं।
ये था ब्रिज के बारे में। उसके बाद में ऑप्शन ब्रिज, ऑप्शन ब्रिज में कई बार लोग आई ए टी एम में या आई टी एम में या ओ टी एम में ट्रेड करते हैं, तो आप यहाँ से हमारे प्लेटफॉर्म से भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, सिंबल का नाम लिखना होगा, कौन से महीने की एक्सपायरी, जैसे फर्स्ट दिसंबर की एक्सपायरी है तो वन लिखेंगे यहाँ पे, दिसंबर की एक्सपायरी के लिए दिसंबर लिखेंगे, उसके बाद ईयर में हम ट्वेंटी टू लिखेंगे, क्वांटिटी हम अपने हिसाब से जो भी डाल सकते हैं ट्वेंटी फिफ्टी वट एवर। तो उसके बाद ऐड करेंगे तो क्या है कि ये भी आपका काम ऐसे ही करेगा सिंगल यूज़र के लिए, यानी कि आप स्ट्रेटजी बना सकते हो और स्ट्रेटजी बना के यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। लेकिन क्योंकि आपका अकाउंट जो है वो यूज़र अकाउंट है तो आपकी ट्रेड्स कहीं भी कॉपी नहीं होंगी, वो सिर्फ और सिर्फ आप ही के ट्रेडिंग अकाउंट में जाएंगी और कहीं नहीं जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको लेफ्ट साइड में दिखा रहा हूँ जो COPY TRADIG का फंडा है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन लिखा है कॉपी ऑल ट्रेड्स, ठीक है। कॉपी ऑल ट्रेड्स पे जब आप एनेबल करते हैं तो उसके बाद क्या होगा कि जितनी भी ट्रेड आपकी आएंगी मास्टर के प्लेटफॉर्म से वो सारी की सारी कॉपी हो जाएंगी। कोई भी ट्रेड ऐसी नहीं रहेगी जो आपकी कॉपी ना हो, जो भी ट्रेड वहाँ पर लगेगी वो ट्रेड आपके अकाउंट में भी लगेगी। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आ, किसी पर्टिकुलर सिंबल में आपकी ट्रेड हो तो आप कॉपी सिलेक्टेड सिंबल कर सकते हैं और यहाँ पर सिंबल का नाम लिख सकते हैं। जैसे निफ्टी लिखा आपने, निफ्टी में लिख दिया आपने यहाँ पे फाइव हंड्रेड, सॉरी फिफ्टी और आपने ऐड कर दिया। अब क्या होगा दोस्तों कि अगर मास्टर निफ्टी की सौ क्वांटिटी की भी ट्रेड डालता है ना तो भी आपकी निफ्टी की पचास ही क्वांटिटी की ट्रेड जाएगी, सौ क्वांटिटी की ट्रेड नहीं जाएगी। अगर ठीक है, यहाँ पे जैसे मैंने बैंक निफ्टी ऐड कर दिया तो अब क्या होगा कि जब आपकी कॉपी होगी ना ट्रेड, तो बैंक निफ्टी में जब भी कोई ट्रेड आएगा तो वो 25 क्वांटिटी ही लेगा, चाहे आपका मास्टर 200 भेजे, चाहे 500 भेजे, चाहे 1000 भेजे, आपका 25 ही लेगा। ये तो हो गया कि आप फिल्टरेशन करना चाहते हैं कि आप चाहते हैं कि भी आपकी कम ट्रेड हो, आपकी उतनी ट्रेड ना हो जितनी क्वांटिटी वो भेज रहा है सामने वाला मास्टर, इतने आपके अकाउंट में फंड नहीं है, आपके में कम फंड है, आप सिर्फ ये सेलेक्ट कर सकते हो। कॉपी ऑल ट्रेड्स को हटा दो, कॉपी सिलेक्टेड सिंबल्स को क्लिक कर दो और बैंक निफ्टी सेलेक्ट करके 25। तो जब बैंक निफ्टी का मास्टर कोई भी ट्रेड डालेगा तो आपकी 25 क्वांटिटी की ट्रेड वहाँ पर हो जाएगी। अब ये तो था कम का, अगर आप ज़्यादा करना चाहते हैं, मान लीजिए आपको लगता है कि जो मास्टर है वो कम क्वांटिटी में ट्रेड करता है और आपको उससे डबल क्वांटिटी में ट्रेड करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर इसको इस तरीके से मल्टीप्लायर को इंक्रीज कर सकते हैं। टू कर दिया तो अगर वो 25 भेजेगा तो आपकी 50 होगी, वो 50 भेजेगा तो आपकी 100 होगी, या वो 100 भेजेगा तो 200 होगी, तो डबल होती जाएगी। यहाँ पर three times, four times, five times, जितना भी टाइम्स आप करना चाहते हैं, अब टू यहाँ पर हमने दिया है 20 टाइम्स तक, तो आप अपने हिसाब से उसको सेट कर सकते हो, ठीक है। फिलहाल मैं इसको वन मल्टीप्लायर पर रख रहा हूँ। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने बताया कि अगर कोई मास्टर आपके लिए अकाउंट क्रिएट कर सकता है तो उसको आप पासवर्ड को यहाँ से चेंज भी कर सकते हो, और आप तुरंत पासवर्ड चेंज कर लीजिए, अपने हिसाब से पासवर्ड रख लीजिए।
एक चीज़ बस आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप पासवर्ड क्रिएट करेंगे तो उसे कहीं पर कॉपी करके रख लीजिएगा, क्योंकि अगर आपको ये पासवर्ड आप फिर से भूल गए तो फिर आप रीजनरेट नहीं कर पाएंगे पासवर्ड को, फिर आपका अकाउंट डिलीट करना पड़ेगा। तो ये चीज़ ध्यान रखें कि जब भी आप अकाउंट में पासवर्ड बनाएं, क्योंकि हमने इन इन फील्ड को इसीलिए एनेबल रखा है ताकि जब आप पासवर्ड बनाएंगे तो आपको ये याद रहेगा कि आपने क्या बनाया, वो आपको दिखता रहेगा। इसलिए हमने ये जो फील्ड है उसको हमने ओपन रखा हुआ है, इसको हमने ऐसे इनक्रिप्ट नहीं किया, आपको ओपनली दिखाया है कि आप क्या पासवर्ड बना रहे हो। उसके बाद ये पासवर्ड जाके जब हमारे सर्वर पे सेव होता है तो वो एनक्रिप्ट हो जाता है अपने आप, यानी कि उसको वो कोई नहीं देख सकता, सिर्फ आपके प्लेटफॉर्म पे आप ही उसको देख सकते हो, ठीक है। और वो भी वन टाइम जब आप उसको क्रिएट करते हो। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखो कि जब भी आप अकाउंट क्रिएट कर रहे हो, यहाँ पर पासवर्ड चेंज कर रहे हो, सॉरी, जब आप यहाँ पर पासवर्ड चेंज कर रहे हो तो आप ऐसा पासवर्ड डालो जो आपको याद रहे, और और उसके बाद उसको कॉपी करके भी कहीं पर रख सकते हो या फिर उसकी फ़ोटो खींच कर रख सकते हो। फ़ोटो खींच के रखोगे तो भी आप उसको बार बार देख पाओगे, ठीक है। तो ये था क्लाइंट का अकाउंट कि किस तरीके से क्लाइंट क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं। आप आप ज़रूरी नहीं है कि आप इसको एज अ COPY TRADIG के लिए यूज़ करें, अगर आप इंडिविजुअल भी ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो भी आप Bridge टूल का इस्तेमाल कर सकते हो, आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली हो जाएगा। कोई भी स्ट्रेटजी आप बना सकते हो, कोई भी स्ट्रेटजी हमसे भी बनवा सकते हो, हम आपको बना के दे देंगे MT4 पे या ट्रेडिंग व्यू पे, उस तरीके से उन स्ट्रेटजीज को यूज़ कर सकते हो। मास्टर का जो आपका अकाउंट है उसका चार्ज है आपका टू थाउजेंड रुपीज़। जब आप यहाँ पे बिकम अ मास्टर पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से एक रीडायरेक्ट होके हमारे पेज पे लेके जाएगा जिसमें लिख रहा है टू थाउजेंड रुपीज़। आप इसको पे कर सकते हो और पे करने के बाद आप ऑटोमेटिकली मास्टर में कन्वर्ट हो जाओगे, ठीक है। तो मास्टर में कन्वर्ट हो जाओगे तो उसके बाद आप क्या कर सकते हो, आप लोगों के अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। आपको मान लो दस लोगों को अपना अपने अंडर में डालना है तो आप उनके अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। वो कहाँ से करेंगे आप, ये मास्टर का अकाउंट है। मास्टर के अकाउंट में कुछ चीज़ें और एक्स्ट्रा दिखती है, जैसे माई क्लाइंट, इन सब के बारे में भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो ये जैसे माई क्लाइंट है, ट्रेड हिस्ट्री है, ये सारी चीज़ें दिख रही हैं। अब यहाँ पर आप सबसे पहले क्लाइंट अकाउंट कैसे क्रिएट करेंगे, वो यहाँ पर आपको क्रिएट अकाउंट पे जाना है। आप उनका क्लाइंट का नाम डालिए, ईमेल डालिए, मोबाइल नंबर डालिए। अगर आपको नहीं डालना मोबाइल नंबर तो कुछ भी डिजिट डालिए, यूनिक होनी चाहिए, और पासवर्ड डालिए। अगर आपको मैसेज आता है यूज़र ऑलरेडी एग्जिस्ट, इसका मतलब आपने जो मोबाइल नंबर डाला है वो ऑलरेडी हमारे पास रजिस्टर्ड है, वो उसको फिर से बदल के ट्राई कर सकते हो। जैसे आप सबमिट करोगे अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। ये जो अकाउंट आपने बनाया है इसकी डिटेल आप अपने यूज़र को भेज सकते हैं। यूज़र जाके लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद ऑथेंटिकेशन में जाके अपना यहाँ पर ब्रोकर सिलेक्ट करके और टोकन ले लेंगे। उनको सिर्फ ये करना है, जब वो सक्सेसफुली टोकन ले लेंगे तो यहाँ पर माय अकाउंट का जो सेक्शन है यहाँ पर आपको इस तरीके से टोकन ऑथेंटिकेशन में वैलिड वैलिड लिखाएगा। अगर उन्होंने टोकन नहीं लिया तो यहाँ पर टोकन में इनवैलिड या एक्सपायर्ड लिखा आएगा, ठीक है। ये चीज़ खास तौर पर आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप यहाँ पर वो इनवैलिड या एक्सपायर्ड आ रहा है तो जो भी आप कॉपी करेंगे ट्रेड वो उनके अकाउंट में नहीं जाएगी। उसके बाद आप इन सब अकाउंट्स को मंथली पेमेंट दे के रिन्यू कर सकते हो। यहाँ पर आप रिन्यू का बटन पा पाएंगे, रिन्यू का बटन पे क्लिक करेंगे, पेमेंट कर सकते हो। तो उस अकाउंट को आप तीस दिन के लिए एक्टिवेट कर सकते हो। डिफ़ॉल्ट इसमें वन डे का डेमो है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि रिक्वेस्ट का जो सेक्शन है वो इसलिए है कि अगर आप डायरेक्ट अकाउंट ओपन करते हो तो आप अपनी मास्टर की, अगर यूज़र ने हमारी वेबसाइट पे आके आपके थ्रू लिंक से नहीं किया, उसने डायरेक्ट से पे कर दिया, सॉरी डायरेक्ट से अकाउंट ओपन कर दिया, तो आपको क्या करना है, ये मास्टर की जो है ये उनको बता देनी है, वो जाके अपने अकाउंट में मास्टर की को लिंक कर लेंगे। उनके अकाउंट में लिंक करने का यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन आएगा, क्योंकि ये वाला अकाउंट आपने क्रिएट किया है तो इसलिए यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ। ठीक है, यहाँ पे देख रहे हो लिंक अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे उनको आप, आपका जो मास्टर की डाल के पेस्ट करना है, वेरीफाई करना है और उसके बाद लिंक नाउ कर देना है, तो उससे भी आपका अकाउंट लिंक हो सकता है अगर डायरेक्ट वेबसाइट पर हमारे पे आके बंदा रजिस्टर करता है तो। ठीक है, तो ये था प्रोसेस कि किस तरीके से आपको ये करना है, अपना अकाउंट लिंक करना है। ठीक है, अब मैं मास्टर पे आपको चीज़ें दिखा रहा था। मास्टर में माय अकाउंट में आपको मैंने माई क्लाइंट्स का जो आपको मैंने दिखाया, इसमें यह है कि जितने भी क्लाइंट्स आपके अंडर रहेंगे आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ से आप सर्च कर सकते हो किसी का भी नाम, पेमेंट कर सकते हो, किसी की सर्विस स्टॉप करनी है स्टॉप कर सकते हो, किसी का अकाउंट डिलीट करना है डिलीट कर सकते हो। उसके बाद आता हूँ ट्रेड हिस्ट्री पे। ट्रेड हिस्ट्री पे आप वो सारी ट्रेडिंग देख सकते हो जो जो आपके क्लाइंट के अकाउंट में हुई है। जैसे ये मेरे सारे अकाउंट्स में दिखा रहा है कि ये मेरे तीन अकाउंट में मेरे क्या ट्रेड हुआ जो कि हमने लगाई थी। जैसे ये यहाँ पे देखो ये चार अकाउंट्स की ट्रेड लगाई थी, सेम टाइम के ट्रेड दिखा रहा है चारों अकाउंटों में बिल्कुल सेम टाइम है, एक भी सेकंड का डिले नहीं है। ठीक है, इस तरीके से आपका ट्रेड होता है। तो इस तरीके से आपके सारे के सारे ट्रेड चले जाएंगे। यहाँ पर आप आपको दिख जाएंगे आपके किस क्लाइंट का ट्रेड हुआ किसका नहीं हुआ। मार्केट वॉच से आप अकाउंट में ट्रेड डाल सकते हो डायरेक्ट, अगर आप डालना चाहते हो, यहीं से ट्रेड करना चाहते हो यहाँ से ट्रेड कर सकते हो। जो भी ट्रेड करोगे वो आपके क्लाइंट्स के अकाउंट में चला जाएगा। Bridge trade history, order book और ट्रेड बुक, इनके बारे में बताऊं। ऑर्डर बुक ट्रेड बुक तो आपके अकाउंट की ऑर्डर बुक ट्रेड बुक है, पोजीशन भी आपके अकाउंट की है। ब्रिज ट्रेड हिस्ट्री का मतलब है कि जो MT4 से स्ट्रेटजी बना के या कोई भी स्ट्रेटजी बना के जो आपने ट्रेड किया होगा ना, वो ट्रेड यहाँ पर आपको दिखेगा। तो ये जो अभी आप देख पा रहे हैं ये हमने एंजल में अकाउंट में ट्रेड करने की कोशिश की है। किसी भी MT4 का इंडिकेटर यूज़ करके हमने यहाँ पर ट्रेड डाले हैं, तो वो ट्रेड के बारे में यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है कि एंट्री हो गया, एग्जिट हो गया, एंट्री हो गया, एग्जिट हो गया, कौन से कॉल में हुआ, किस में हुआ, तो ये सब यहाँ पर देख सकते हो आप। आप कोई भी स्ट्रेटजी जो आपके माइंड में है जिसको आप बनवाना चाहते हो उसको बनवा सकते हो और अपने साथ साथ अपने क्लाइंट्स के लिए भी उनको यूज़ कर सकते हो, यूज़र्स बना सकते हो उनको। आप मास्टर बनने के बाद आप नए यूज़र क्रिएट कर सकते हो, उन यूज़र्स को उनका अकाउंट दे सकते हो। यूज़र की सिक्योरिटी के लिए भी मैंने आपको बताया, ऐसा नहीं कि यूज़र का पासवर्ड कोई और देख लेगा या यूज़र कुछ और अकाउंट्स में कोई और एक्टिविटी हो जाएगी। यूज़र को मैंने सीधा बोला है कि आप अगर आप आके यूज़र बनते हो, कोई आपको अकाउंट खोलता है तो आप सीधे आओ, सेटिंग पे जाओ, अपना पासवर्ड चेंज करो सबसे पहले यहाँ पर आके, तो आगे आपका कोई और अकाउंट लॉगिन ही नहीं कर पाएगा। जिसने आपका अकाउंट क्रिएट किया वो भी आपका अकाउंट लॉगिन नहीं कर पाएगा। उसके अलावा ऑथेंटिकेशन के सेक्शन में आप जब जनरेट करते हो टोकन, तो ये सिर्फ एक दिन के लिए वैलिड होता है। आपको अगले दिन हर रोज़ सुबह सुबह नौ बजे से पहले ये टोकन ले लेना है, ताकि आपके कोई भी ट्रेड इंटरप्ट ना हो और आपकी ट्रेडिंग ऑटोमेटिकली होती रहे।
तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा लेंथी हो गया है मैं मानता हूँ, क्योंकि ये प्रोडक्ट की पूरी इन्फॉर्मेशन देनी थी। मैं आगे कोशिश करूँगा कि मैं कुछ शॉर्ट वीडियो भी बनाऊँ, छोटे-छोटे इनके फंक्शंस के बारे में, एक-एक फंक्शन के बारे में सेपरेट सेपरेट एक-एक वीडियो बनाऊँ, ताकि वो आपको कम समय में ईजीली आराम से समझ में आ सके। तो दोस्तों उसकी मैं कोशिश करूंगा बनाने की। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको कोई भी क्वेरी या कन्फ्यूज़न है तो आप नीचे दिए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। हम लोग सुबह साढ़े नौ बजे से लेके शाम के साढ़े पाँच बजे तक मंडे टू सैटरडे अवेलेबल होते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हो, हम आपको प्रोडक्ट की प्रॉपर जानकारी दे देंगे और अगर आप ट्रायल चाहते हैं तो हम आपको अपने मशीन पर ट्रायल करके भी दिखा देंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और हैप्पी ट्रेडिंग।